हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे डीपीपी नंबर 27 इक्विलिब्रियम। करिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एग्जांपल से। तो फर्स्ट एग्जांपल हमारे पास a plot of the Gibbs energy of a reaction mixture against the extent of the reaction is. भाई Gibbs energy और आपका रिएक्शन, एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन के बीच में जो हमारा ग्राफ प्लॉट होता है, तो वो बताना है कि भाई वहाँ पर आपका इक्विलिब्रियम पर हमें जो वैल्यू मिलती है वो वैल्यू आपकी मिनिमम रहेगी या आपकी मैक्सिमम रहेगी या आपकी जीरो रहेगी, इसको लेके आपसे कहानी पूछी जा रही है। तो एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन और Gibbs energy के बीच में जो हमारा ग्राफ बनता है वो डिपेंड करता है कि भाई आपका जो प्रोडक्ट की तरफ आपकी रिएक्शन जा रही है या रिएक्टेंट की तरफ आपका एक्सटेंट चल रहा है, डिपेंड करता है उसके ऊपर। लेकिन हाँ, एक चीज़ जो कंफर्म है कि वो जो हमें देखने को मिलेगा, जैसे यदि मैं एक्सटेंट ऑफ प्रोडक्ट की बात करूँ तो ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, और ये जो पॉइंट है ये पॉइंट आपका बताता है इक्विलिब्रियम को। ये जो पॉइंट है ये पॉइंट आपका बताता है इक्विलिब्रियम को। इसका मतलब है कि भाई आपका जो पॉइंट आएगा वो हमें इक्विलिब्रियम पर क्या मिलने वाला है, ये मिनिमम मिलने वाला है। ये हमें क्या मिलने वाला है, मिनिमम। डेल्टा जी की बात नहीं कर रहे हैं, delta G Gibbs free energy change जो होगा वो इक्विलिब्रियम पर जीरो होता है। यहाँ पर Gibbs energy चेंज की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पर Gibbs energy की बात कर रहा है, जी की बात कर रहा है कि उसकी किसी भी रिएक्शन के लिए Gibbs energy और एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन के बीच में जो ग्राफ प्लॉट होता है वो आप उसके लिए आपकी जी की जो वैल्यू है, Gibbs energy की वैल्यू है, वो आपकी जीरो होगी, मिनिमम होगी, आपकी मैक्सिमम होगी, वो हमें बताना है। तो ये वैल्यू आपकी मिनिमम निकल के आती है, ठीक है।